इस समय हम मणिपुर की राजधानी इम्फाल में एक ऐसे शख्स के पास पहुँचे हैं जो किस तरह से मानवाधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी जा सकती है, कितना भी मुश्किल दौर क्यों ना हो, बबलू जी की आवाज़ देश और दुनिया में चारों तरफ रही। वह ह्यूमन राइट अलर्ट से लंबे समय से जुड़े हुए हैं, इसको खड़ा किया है। उनका पूरा नाम है बबलू लोइतोंगबम। अधिकतर लोग उनको सिर्फ बबलू जी के नाम से जानते हैं। NewsClick में आपका स्वागत है। चुनाव की पूरी तैयारी हो चुकी है मणिपुर में। आ, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप बतौर मणिपुर नागरिक, बतौर ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट, यहाँ पर क्या मुद्दे हैं जो आपको लगता है कि होने चाहिए और उतने मुद्दे नहीं आ रहे हैं? यहाँ हम अपने दर्शकों को बता दें कि तमाम संगठनों ने मिलकर मणिपुर में, इम्फाल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें जितनी राजनीतिक दल हैं, भाजपा, Congress, जनता दल, एनपीपी, सबके जो घोषणा पत्र थे उनका एक विश्लेषण किया और उस विश्लेषण के आधार पर उनको नंबर भी आप लोगों ने दिए। तो ये जो दृश्य है कि आप जो घोषणा पत्र हैं उनका भी मूल्यांकन कर रहे हैं, तो दरअसल क्या सीन है ह्यूमन राइट्स का या बाकी जो ज़मीनी मुद्दे हैं उनकी राजनीति में कितनी पूछ पहुंच बनी है,
हाँ जी, हम लोग ये कोशिश किया है मणिपुर में जो भी चुनाव चलता है वो सिर्फ पैसा के हिसाब से, मसल के हिसाब से चलते जा रहा है। तो हम लोग ने इस बार सिविल सोसाइटी के लोग इकट्ठे होके हम लोग ने ये सोचा है कि हमारा आम जनता का लोग जो मुद्दे जो है उसको थोड़ा ये इलेक्शन में भी, ये इलेक्शन कैंपेन में उसको थोड़ा बहुत उसके ऊपर चर्चे करें तो हम लोग का फ़ायदा होगा। इसीलिए हम लोग जो अलग-अलग सिविल सोसाइटी के लोग अलग-अलग मुद्दे पे जो काम कर रहे हैं वो सब इकट्ठे करके हम लोग ने नवंबर में जो मैनिफेस्टो आने से पहले पॉलिटिकल पार्टीज़ का एक पीपल्स मैनिफेस्टो हमने खड़ा करके रखा है। इसमें 27 पॉइंट्स दे रखा है अलग-अलग मतलब थीम से, चाहे वो ह्यूमन राइट्स हो, वुमेन्स हो, ड्रग का समस्या हो, फार्मर्स का इशू हो, एग्रीकल्चर का क्राइसिस हो, यूथ का प्रॉब्लम हो, ये सब इकट्ठे करके हमने ट्वेंटी सेवनटीन नवंबर में हमने ये रिलीज़ किया है और सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ को हमने ये दे रखा है और बोला है हम लोग एक डायलॉग करना चाहिए इन लोग के साथ।
इसका कितना असर पड़ा?
इसका कम से कम बहुत पॉलिटिकल पार्टीज़ लोग उस पे अपना मैनिफेस्टो में डाला हुआ है और हम लोग ये इनवाइट भी किया है, हम लोग उसको एक डायलॉग करना चाहिए। तो Congress का मैनिफेस्टो कमेटी आके हमारे साथ बातचीत किए हैं और उसके साथ साथ ये नेशनल पीपल्स पार्टी भी साके हम लोग के साथ पूरा उसका इलेक्शन मैनिफेस्टो का अलग अलग मुद्दे पे हम लोग बातचीत चर्चा चला है। तो अभी अभी दो दिन में मणिपुर में इलेक्शन शुरू होने वाला है। उससे बिल्कुल पहले हम लोग ने एक एनालिसिस किया है कि कितनी आ, आ, हमारा जो इश्यूज़ है वो राजनीतिक दल अलग अलग राजनीतिक दल अपना पार्टी का मैनिफेस्टो में डाला हुआ है। तो उसी में हम लोग कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सबसे ज़्यादा जो नंबर एनपीपी को फर्स्ट मिला है, Congress को सेकंड मिला है और जनता दल और BJP को थर्ड मिला है।
नंबर किसको मिले?
देखिए, हर पॉलिटिकल पार्टीज़ ने अपना मैनिफेस्टो में AFSPA रिपील करने का बात बोला है, एक्सेप्ट BJP. BJP ही नहीं बोला है। मगर जब तक आप वोटर्स को इनका वोट मांगने के लिए चलेगा और उसका जीने का हक जो है वो तो छीनेगा, ये तो कॉन्ट्रडिक्शन होता है ना। कल BJP का अपना एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है और उसमें क्लैरिफाई कर रहे हैं कि ये इतना बड़ा इशू नहीं है और वो लोग अभी
हाँ, सब लोग मान के चल रहे थे कि अमित शाह आए हैं तो कोई अनाउंसमेंट होगा, मोदी आए हैं तो कोई अनाउंसमेंट होगा, क्योंकि उन्होंने काफ़ी लुभावने चीज़ें दी हैं कि स्कूटी दे देंगे, लैपटॉप दे देंगे, पैसे की भी बात है, 6000 को बढ़ा के 8000 किसानों के लिए कर रहे हैं। तो इन सब का क्या BJP के लिए फ़ायदा हो रहा है?
जो कॉन्शियस वोटर्स है वो लोग तो बहुत नफरत है, ऐसा फ्री बीज दे के हमारा वोट को खरीदने का कोशिश कर रहे हैं। उसके बगैर एक क्लियर पॉलिसी जो डिग्निटी एंड रिस्पेक्ट पीपल को देने वाला और एक पर्सपेक्टिव देने वाला पॉलिसी का फ्रेमवर्क रखे तो वो सोच समझ वाले वोटर्स तो उसमें ज़्यादा ध्यान दे रहे थे। और अनफॉर्चुनेटली ये जो फ्री बीज छोटे मोटे बात, दो gas cylinder, scooty for college going girls, ये तो बहुत ही हमारे ख्याल से लो लेवल का पॉलिटिक्स चल रहा है।
और हम लोग एक और चीज़ जो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि ड्रग्स को लेकर मणिपुर पूरा एक तरह से ड्रग इकॉनमी में फंसा हुआ राज्य है और हमने देखा कि किस तरह से उस समूह ने भी खुलकर बोला कि BJP को वोट दो और अगर BJP को वोट नहीं दोगे तो बहुत परिणाम दुष्परिणाम होंगे, जिस पे इलेक्शन कमीशन ने भी कुछ नहीं किया।
जी। जी।
लेकिन इस तरह से खुलकर उस ड्रग कार्टेल का सीधे सीधे BJP के पक्ष में आना क्या कहता है?
देखिए, आप जो अभी BJP ने टिकट दे रखा है, वो जो अभी चुनौती में वो खड़ा है, इनमें से कई लोग ड्रग के चार्जेस उसके ऊपर है, क्रिमिनल चार्जेस है। अभी तो एफिडेविट में सब खोल के देखा है, मगर वो लोग जो जिसके ऊपर क्रिमिनल चार्जेस नहीं है, मगर लोग सब सेंस करता है कि वो ये ड्रग कार्टेल का की प्लेयर्स है, वो लोग सब अभी आ, आ, मतलब उसका BJP टिकट मिल रहा है। वो लोग अभी ओपनली बोला गया है कि आ, वो लोग BJP को सपोर्ट कर रहे हैं और BJP में वोट नहीं देगा इनका कम्युनिटी आदमी लोगों को, उसको इसका कॉन्सिक्वेंस मिलेगा। डायरेक्ट थ्रेट ओपनली दे रखा है, मगर अफसोस की बात यह है कि यहाँ पे गवर्नमेंट भी उसके ऊपर मतलब केस फाइल नहीं कर रहे, ईसीआई भी एक्शन नहीं ले रहे। जब तक इतना ओपन थ्रेट मिलिटेंट लोग से एक पूरा कम्युनिटी को थ्रेट करेगा और उसमें एक्शन नहीं लेगा तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन कहाँ होगा? मणिपुर में ये इलेक्शन तो एक एक it has become a big joke.
मजाक हो जाएगा। हम्म, जी।
BJP का पहले तो बहुत यूफोरिया था, Congress का पंद्रह साल रहने से एक फ्रेश आइडिया आने का बहुत लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे, मगर धीरे धीरे ये हम लोग देखते जा रहे हैं कि ये अपना सिविल सोसाइटी का सिविक स्पेस जो है कॉन्स्टेंटली इरोड होते जा रहा है। एक ऑर्डिनरी पीपल फेसबुक में कुछ क्रिटिसाइज़ करके लिखता है तो उसको तुरंत चीफ मिनिस्टर का ऑफिस से फ़ोन आता है, इनको धमका देता है। और जर्नलिस्ट लोग एक गवर्नमेंट को थोड़ा सा क्रिटिकल लिखे तो उसको फटाफट ये अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन के हिसाब में मतलब अंदर ले जाता है। तो ये जो नेशनल सिक्योरिटी के लिए बनाया हुआ नेशनल सिक्योरिटी एक्ट जो है, एक तरह से तो नेशनल सिक्योरिटी के काम पे तो नहीं यूज़ कर रहे, एंटी BJP का का ऊपर पे आ, मतलब आ, काम कर रहे हैं। देखिए, मणिपुर का पॉपुलेशन इंडिया का एक परसेंट भी नहीं है, हाफ परसेंट भी नहीं है, जीरो पॉइंट फोर परसेंट है, मगर पूरी
मणिपुर की पूरी आबादी भारत की आबादी की परसेंटेज में।
हाँ परसेंटेज में, मगर अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन के अंदर कितने लोग कब्जे किए हैं देखे तो आप नेशनल क्राइम ब्यूरो रिपोर्ट में देखें तो हम लोग थर्टी टू परसेंट है। तो।
0.4 परसेंट इंडिया का नेशनल सिक्योरिटी के जो लेजिस्लेशन के अंदर वो कब्जा किया है 32 परसेंट है।
मतलब
सिविल सोसाइटी का स्पेस तो पूरा कोलैप्स किया हुआ है, कई लोग को ऑप किया है और कई लोग जो रेजिस्ट किया है उसको तो बहुत बैड ट्रीटमेंट जैसा कि वो लोग पूरा एंटी नेशनल है।
फिर भी क्या वजह है कि लोग बात कर रहे हैं कि BJP के पास अपर हैंड है?
देखिए, मणिपुर का आप पॉलिटिकल हिस्ट्री देखें तो कोई भी जो पार्टी दिल्ली में पावर में है वो मणिपुर में भी आएगा। अभी अभी भी जो Congress की मतलब BJP के नाम पे अभी BJP का टिकट ले रहे एटी परसेंट तो Congress में नहीं था ये 2017 से पहले। तो यहाँ का एक पॉलिटिकल करप्शन जो है इतना डीप रूटेड है।
तो BJP के पास जो आप बता रहे हैं कि Congress से ही लोग गए हुए हैं, तो इससे क्या कल्चर में कोई फ़र्क नहीं पड़ता या लोग क्यों वोट देते हैं? लोगों को भी तो फ़ायदा हुआ होगा।
मतलब यहाँ का माहौल जो है मनी पावर बहुत इन्फ्लुएंस करता है। लोग सोचता है कि गवर्नमेंट एक बार बन गया तो कोई लेना देना नहीं है, जब तक अभी वोट में ये वोट मांगने के आते समय में थोड़ा बहुत मिले तो उसी में वोट देता है। और अभी in terms of command over resources जितना स्पेंड कर सकता है उसमें तो BJP का फाइट टक्कर तो कोई नहीं है।
टक्कर कोई नहीं है, टक्कर कोई नहीं है।
तो इसीलिए हमारा हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं कि वोटर का एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। लोग ट्राइबल लॉयल्टी से वोट देता है, लोग अपना किनशिप से वोट देता है और जो वोट खरीद सकता है इनको एक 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 फ्लॉक करके उसी में उसी के हिसाब दे देता है। इसीलिए एक कॉन्शियस एंड अलर्ट सिटीजनरी जो है आज तक हमने देखा नहीं। इसीलिए जो मसल पावर और मनी पावर को कमांड करता है वो ज़्यादा वोट मिल जाता है।
जी, तो राह बहुत मुश्किल है लेकिन आप लगे हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया NewsClick से बात करने के लिए। और मुझे लगता है कि ये बहुत अहम काम आपने किया कि तमाम मैनिफेस्टो को को नंबर्स दिए और इस तरह से जो बुनियादी मुद्दे हैं उनके आधार पर भी आपने राजनीतिक दलों के जो कमिटमेंट्स हैं जिस तरह से उनको रखना चाहिए था उन्हें जनता के सामने रखा।
जी जी।
शुक्रिया।
Thank you.